प्रदेश अध्यक्ष का है, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का है, पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता का है, जिला प्रवक्ता का है। तो बयान देने का अब है, आजकल तो नया दौर चला है, तो फ्रीलांसर नियर बयान देते रहते हैं। कोई औचित्य इंडिया इंडिया का फॉर्मेशन हमने किया है, पूरा घटक दल हमारे साथ एकजुट है और इसकी क्या रणनीति होगी इसके लिए पार्टी के माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अधिकृत है, इसके अलावा किसी को अधिकार प्राप्त नहीं है।
जो आपके पा, आपके पार्टी के विधायक हैं, गोपालपुर से हैं gopal mandal, और अब उन्होंने कहा है लालू प्रसाद यादव को कि उनका दिमाग जो है वो सठिया गया है।
देखिए, gopal mandal जी अनर्गल बयान देते रहते हैं, उनके बयान का कोई औचित्य नहीं है। पार्टी उनके बयान को कभी नोटिस भी नहीं लेती है। वो बयान देते रहते हैं। बयान से आज सार्वजनिक जीवन में बयान से बचना चाहिए। बयान राजनीतिक संदर्भ में देने का अधिकार पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष का है, पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का है, पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता का है, जिला प्रवक्ता का है। तो बयान देने का अब है, आजकल तो नया दौर चला है, तो फ्रीलांसर नियर बयान देते रहते हैं। कोई औचित्य इंडिया इंडिया का फॉर्मेशन हमने किया है, पूरा घटक दल हमारे साथ एकजुट है और इसकी क्या रणनीति होगी इसके लिए पार्टी के माननीय मुख्यमंत्री जी और माननीय राष्ट्रीय अध्यक्ष जी अधिकृत है, इसके अलावा किसी को अधिकार प्राप्त नहीं है।
तो वो कह रहे हैं कि लालू यादव का दिमाग सठिया गया और आप आप भी कह रहे हैं कि हमेशा बयान देते रहे, तो कार्रवाई क्यों नहीं करते हैं आप लोग?
अच्छा, क्या करिएगा जब आप परमानेंट आपको सावन में मुर्गा खाने का आदत लग जाए और कितनों आपको सनातन धर्म का कान में बताया जाए कि नहीं खाना है, नहीं खाना है, नहीं खाना है, और खाते ही रहिएगा, तो कोई उपाय है इसका?
तो आपके पार्टी में है ना, आपके पास तो उपाय होगा ना।
अरे कोई, हम तो कह रहे हैं घर के एक सदस्य के रूप में देखिए ना कि प्याज लहसुन नहीं खाना है सावन में, और कोई घर में कहे कि नहीं हम खाए ना खाएँगे ही, हम जान दे देंगे बिना खाए हुए, तब इसका कौन उपाय है?
अच्छा, एक सवाल ये भी है कि जिस तरीके से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और जो लोग कहा जा रहा है जिस तरीके से स्टालिन के बेटे ने बयान दिया है, उस पर भाजपा आप लोग से सवाल पूछ रही है कि आप लोग गठबंधन में हैं, आपकी पार्टी में शामिल हैं, आप लोग इन, इंडिया में हैं, उसके बावजूद भी आप लोग चुप हैं।
नहीं, हम तो, हम कहाँ चुप हैं? चुप तो वो रहते हैं जब मंदिर टूटता है तो रोते भी नहीं हैं, मस्जिद में अजान होता है तो बड़ी चिल्लाते हैं, और जब बाईस चौबीस सौ अठारह मंदिर नरेंद्र मोदी के शासनकाल में तोड़ दिया गया तो आवाज तक नहीं निकली।
क्या बात कर रहे हैं, ऐसे ही आप बोल दीजिए चौबीस सौ मंदिर टूट गया।
पूरा प्रमाण ऐसे बोलेंगे, जगह का नाम सहित है, खाता बही हम रखते हैं, ऐसे बोल देगा तो, तो हमको भी सीबीआई ईडी आई IT भेज के जेल में भेज देगा।
डर है।
डेट है उत्तर प्रदेश जून 2018 द्वार, द्वारिका एक्सप्रेस वे पाँच मंदिर को तोड़ा गया। दिसंबर 2018 विश्वनाथ मंदिर कॉरिडोर में 300 शिवलिंग को तोड़ा गया, जिसमें से लगभग डेढ़ सौ अभी लंका थाना वाराणसी में हाजत में बंद है बाबा महादेव। अप्रैल 2018 पीपल का पेड़ काट दिया, 150 वर्ष पुराना महेश्वर महादेव महादेव का शिवलिंग था, उसको तोड़ दिया गया। वाराणसी में उन, उन 2019 में भारत माता का मंदिर तोड़ा गया। सूची है, ऐसे बोलेंगे, ऐसे कैसे बोल देंगे? बिना पक्का पक्की नहीं। सब अभी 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 सबका खाता बही का जमीन उमीन का सबका निकाले हैं, सबको धीरे धीरे चुनाव आने दीजिए।
चौबीस सौ मंदिर टूटा है।
चौबीस सौ अट्ठारह मंदिर, सोलह मंदिर तोड़ दिया और उसको भी स्थापित नहीं किया।
तो आपके राज्य में नहीं टूटा बिहार में?
नहीं, हमारे यहाँ मंदिर अगर टूट, मंदिर को हटाया गया तो मंदिर को पुनर्स्थापित किया गया यहीं पर हड़ताली मोड़ में। नहीं तो बतावे कौन खाता खसरामी लोग स्थापित किया वाराणसी में, और लंका थाना में है कि नहीं? गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय हैं, बोले कि लंका थाना में रखा हुआ है कि नहीं? सावन में महादेव पर जलाभिषेक नहीं हुआ, बेलपत्र नहीं चढ़ाया गया, अनाथ बना करके उनको रख दिया हाजत में। ये लोग क्या बोलेगा हिंदू धर्म पर?
चलिए बिल्कुल, तो हमारे साथ जेडीयू के मुख्य प्रवक्ता सह एमएलसी नीरज कुमार थे। तमाम सवालों के जवाब इन्होंने दिए हैं और सबसे ज़्यादा मंदिर जो है वो नरेंद्र मोदी के शासनकाल में टूटा है। इन्होंने सबूत दिखाया है, 2400 जो 16 मंदिर है वो तोड़े गए हैं और इनके पास ये पक, जो प्रमाण है वो दे रहे हैं और सीधे बता रहे हैं। और बिहार में भी टूटा है लेकिन उसको स्थापित किया गया है, लेकिन जो उत्तर प्रदेश में टूटा है वो अभी भी लंका थाना में रखा हुआ है। अब देखना होगा कि आगे क्या उसको निकाला जाएगा, रखा जाएगा, वो तो आने वाले वक्त में पता चलेगा। मनीष फाउंडेशन के साथ नमस्कार।